meditation, saadhana, techniques आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस वीडियो के साथ हम एक विशेश प्रकार के बैच की गोशना कर रहे हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको अधिक से अधिक सिखाया जा सके और अधिक से अधिक आप ज्ञान को प्राप्त कर सके तो सबसे पहली बात तो ब्रहमूरत अपने आप बहुत विशेश होता है ब्रहमूरत की जो महिमा है वो अपरमपार है सुश्मरूप से अनेको देवता पॉजिटिव शक्तियां ब्रहमूरत में भ्रमण करती है और इस समय आप जो ध्यान करते हैं उसकी जो उर्जा होती है वो काफी उठी होती है और हमारे सानेद्य में ध्यान करने पे आप उस लिंक से जोड़ते है हम इस बैच में आपको ब्रहमूरत ध्यान करना सिखाएंगे योगनित्रा सिखाएंगे कुलिनी और चक्रो का रहस बताएंगे प्रत्याहार सिखाएंगे जिनकी कमर में प्रॉब्लम है उनके लिए हम कुर्सी पर ध्यान का एक्सेशन सिखाते हैं दोस्तों एक बहुत बड़ी समस्या आरी करफी साथकों के बद में कि वो ब्रहमचर को मेंटेन नहीं कर पा रहे है ब्रहमचर यानि सेलिब ऐसी और ध्यान के लिए ब्रहमचर कितना महत्पूर्ण है ब्रहमचर को कैसे मेंटेन किया जाए और रियल में ब्रहमचर क्या होता और क्या खाने से पीने से ब्रमचर अधिक दिन तक बना रह सकता है इस पे एक विशेश सेशन इस बैच में होगा तो जो सादक ध्यान को सीखना चाते हैं ध्यान में आगे आना चाते हैं और ब्रमचर में भी उनको दिशू हो रहा है तो उनके लिए ये बैच बहुत जो के लिए होगा और अगर इस Ś्ट को सत्य को जानना चाते हैं तो इस बैच को आप च्वाइन कर सकते हैं रहो है कि दोस्तों ध्यान को ढोईए नहीं ध्यान को प्राप्त कीजिए और ध्यान तभी प्राप्त होगा जब आप किसी विशेश गुरू के मारधर्शन में या किसी अच्छे सिक्षक के मारधर्शन में ध्यान को सीखेंगे हमारे साथ बहुत सारे सादक जुड़े हैं जो ध्यान को प्राप्त कर चुके हैं और ध्यान में काफी अच्छे लेबल तक वो गए है आभी भी उनकी यात्रा चल रही है क्योंकि ध्यान तो अनन्त है तो इस सभी प्रकार के ध्यान को सीखने के लिए भ्रमचर के को सीखने के लिए आप ये बैच जॉइन करिए तेरा फरवरी को ये बैच शनिवार को खुलेगा लाइन खुल चुकी है आप नीचे दिएगे नंबर पर हमारी काउंसलिंट टीम से बात कर सकते हैं और अगर नंबर पर आपको कुछ समस्या आ रही है तो आप प्लीज मुझे वाटसप करिए नंबर जब आप शुरुआत मे कॉल करेंगे तो वो फॉवर्डिंग आता है तो दो मिनट रुकिए जैसे ही वो फॉवर्डिंग का लाइन खतम होगा नंबर कनेक्ट हो जाएगा तो आप 13 फरवरी में आईए और ध्यान को सीखिए इस नीचे दिएगे नंबर पर 976 973 9797 पर आप वाटसप कर सकते हैं और 21 दिन का मैंने बरम होरत का ध्यान का कोर्स किया है और जिसमें कि मुझे बहुत ही अच्छा मेरे अनुबव बहुत ही अच्छा रहा है बहुत ही सकारत्मक रहा है और इस इस अनुबव में मैं यह कहना चाहूंगे कि मैंने की मैंने पोर्स से जोइन किया था क्योंकि मैं मेर मेरा मन शान नीन था, मैं काफी विच Bitte देदा था, focus ने कर पाता था. डिसिजिन लेने में दक्टन होती थी, क्विए इभर कभी ओधर मैं सोच नी थी. अर बहुत ही ध्यान मेरा लगने बाता था, इसलिए मैं पहले खुद भी कर रही थी ध्यान, फिर मैंने ध्यान जोइन किया, इससे मुझे बहुत ही फादा हुआ, बैठना, लंबे टाइम तक बैठना, और अपनी विचारों को देखना, जब आप लेखते हैं, और देखना कि कहां कहां हुमारे विच्ण करते हैं विचा पहले ज़ए उठना होता है, विच्ण के लिए पहले उठना होता है तो पहले दिन के बाद में हमारी नीद बिया भी खुल जाती है, मतलब अलाम की घंटी है, उससे पहले भी खुले हम बंद कर देते हैं अपना तो यह बहुत ही अधू एधुत लगा मुझे, चाहें, आप टाइम से ऊड़ जाते हैं, और हमारे जो बैच में कई सारे एक्स्रा सेशन भी हुए थे तो सुभे और शाम हमने दोनों टाइम भी अभ्यास किया है ध्यान का और हमने इतवार को भी ध्यान का भ्यास किया है तो इससे हमें काफी मदद मिली है। और जो मेरा अनभव रहा है, वो सबसे अच्छा हां मुझे आगा है कि योग नित्रा जो होती है इसमें, जो कराते हैं, उसके हर सेशन में इतना अनन्द आता है। उसको मैं कभी नहीं भोल सकती है, वो बहुत ही अच्छा अनन्द आता है। और जो एक सेशन होता है जिसमें कि आशीष ची आपकी जो परस्नल प्वेरीज हैं, आपके ध्यान के बारे में उसको वो सॉल्व करते हैं। तो वो बहुत ही मेरे लिए भी मुझे बहुत अच्छा लागा वो सेशन क्योंकि कोई भी सादक है उसके मन में कोई क्वेशन होते हैं रुकावट होती है तो अगर वो दूर हो जाए तो वो अपनी रहा पे आगे चल सकता है। मैं यह कहना चाहूंगी कि इस तरह का कोर्स है वो बहुत ही अच्छा है बहुत ही सकरात्मक तो होना ही होना है इसका जो रिजल्ट है कि और निश्यत ही ध्यान जो लोग पहले से कर रहा है उसमें उन्नती होती ही है क्योंकि जब आप किसी गुरू के अंडर में होते हो तो कि रुची बढ़ती है आप टाइम लगाते हो उसमें तो आपकी तो उन्नती तो निश्यत होती ही है और मेरे भी में भी पहले से बेटर बहुत अच्छा का ध्यान का भ्यास मेरा हुआ है मैं और भी उसके अंदर रुची बढ़गी मैं और भी आगर जाना चाहती हूं इसम मुझे बहुत ही इच्छा लग रहा है और शुक्रिया झाल